नमस्ते, आशा है आप सब अच्छे होंगे। और आज जब ये तीसरा वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 19 अगस्त को, तो पहले वीडियो की जो फीडबैक आप लोगों की तरफ से आई उसके लिए विशेष रूप से धन्यवाद। आज की ये क्लास number system की तीसरी और आखिरी क्लास है। इसके बाद एक स्पेशल क्लास और होगा और मैं आप सबसे ये उम्मीद करता हूं कि इन तीनों वीडियो क्लास में आपको जो चीज़ें नहीं समझ में आई होंगी या आपको कुछ इसमें और जानना होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। आज का जो टॉपिक है उसमें पहला चीज़ है unit digit concept. Number system में इसे बहुत से क्वेश्चन और कई एग्जाम में पूछे गए हैं। इसमें क्वेश्चन ये होता है कि एक एग्जांपल ले ले रहे हैं, 2 3 7 टू the power, कोई भी पावर ले लीजिए, 37 ले लेते हैं। आपको इसमें बताना होता है कि यूनिट प्लेस पर डिजिट कौन सा है। अब इसको आप कैलकुलेट करेंगे, how you will calculate, how to calculate this function. इतना बड़ा जो है आप अगर पावर वाली संख्या अगर आप कैलकुलेट करें तो सॉल्व करनी मुश्किल है। इसमें आपको पहला स्टेप जो है वो करना है, जब आप इसको लेंगे तो हमको चूंकि यूनिट प्लेस कैलकुलेट करना है तो उसके पीछे के सारे डिजिट हम छोड़ देंगे। मतलब अगर हम 7 टू the power 37 को भी कैलकुलेट कर लें तो इससे भी जो है हम लोगों को रिजल्ट मिल जाएगा। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, इसकी प्रक्रिया क्या होती है, स्टेप्स टू सॉल्व, चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहले आपको यह देखना है कि यूनिट प्लेस पर कौन सी डिजिट है, या तो इवन होगा। फर्स्ट स्टेप इसका जो होगा वो आपको यह देखना है कि digit at unit place, either it will be even digit और ऑड डिजिट। तो इवन डिजिट क्या होगा, 2 4 6 8। ऑड डिजिट क्या होगा? 1 3 5 7 एंड 9। यही होता है यूनिट प्लेस पे, इन्हीं में से कोई एक जो है डिजिट होगा। तो सबसे पहले जो है इवन डिजिट के बारे में हम देखते हैं। 6 को सबसे पहले लेते हैं। 6 को आपस में चाहे जितनी भी बार आप मल्टीप्लाई करें, यूनिट डिजिट पे हमेशा 6 होता है। देख लीजिए, 6 into 6 36, 6 into 6 into 6 तब भी यूनिट प्लेस पे 6 होगा। एक और 6 मल्टीप्लाई कर दीजिए तो भी 6 होगा, और मल्टीप्लाई कर दीजिए तो भी 6 होगा। तो 6 के पावर चाहे कोई भी, मान लीजिए कि जो 2 3 6 के पावर 37 दे दिया, तो चाहे जो भी हो यूनिट डिजिट पर हमेशा 6 ही होगा, ये हमेशा याद रखिएगा। पहले तो इसको कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं होती है, ये अपने आप हो जाता है। ठीक, ऑड में भी जो है ये वाला नंबर 1 को आपस में चाहे जितनी भी बार आप मल्टीप्लाई करें हमेशा 1 ही होता है, तो इसको भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। 5 को, 5 के साथ भी वही चीज है। 5 को आपस में आप जितनी भी बार मल्टीप्लाई करें यूनिट डिजिट पर हमेशा 5 होता है। देख लीजिए, 5 into 5 25, 5 into 5 into 5 5 ही रहेगा। फिर 5 का आप मल्टीप्लाई कर देंगे यूनिट डिजिट पर 5 ही रहेगा, तो 5 को भी देखने की जरूरत नहीं, कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं रहती। अब अपने पास 2 4 8 इधर है और इधर जो है 3 7 9 है। इवन डिजिट के संदर्भ में इसकी एक विशेषता होती है, स्पेशलिटी होती है कि इवन डिजिट को जब सेम डिजिट को आप एक से अधिक बार मल्टीप्लाई करें तो एक ऐसा स्टेज आता है कि उसमें यूनिट डिजिट पे 6 होता आ जाता है। जैसे 2 into 2 into 2 into 2 16। 4 को आपस में मल्टीप्लाई करें, 4 इंटू 4 16 6। 2 को आपस में 4 बार मल्टीप्लाई किया, 4 को आपस में 2 बार मल्टीप्लाई किया, 16 हुआ। 4 को आपस में 4 बार मल्टीप्लाई करेंगे, 4 को आपस में 4 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो भी 16 ही होगा। तो भी आप देखेंगे तो यूनिट प्लेस पर 16 ही होगा, 6 ही होगा, सॉरी। 8 को 8 को अगर आप 4 बार मल्टीप्लाई करें तो यूनिट डिजिट पर 6 होता है। ये इवन डिजिट के संदर्भ में ये इसकी जो है कैरेक्टरिस्टिक होती है, ये जो है जरूर याद रखिएगा। उसी तरीके से ऑड डिजिट का एक कैरेक्टर ये होता है कि ऑड डिजिट को आपस में जब मल्टीप्लाई किया जाता है तो एक ऐसा स्टेज आता है कि उसका प्रोडक्ट 1 होता है। जैसे 3 into 3 into 3 into 3 1 हुआ। उसी तरीके से जो है 7 into 7 into 7 into 7 unit digit पर 1, और <clears throat> 9 को मल्टीप्लाई करें ऐसे ही तो 2 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो 81 हो जाएगा। अगर आप 4 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो भी यूनिट डिजिट पर जो है 1 ही होगा। इतनी चीज आप समझ लीजिए, ठीक ना। इवन डिजिट को 4 बार मल्टीप्लाई करते हैं तो यूनिट प्लेस पर 6 आता है, और ऑड डिजिट को अगर 4 बार आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो 1 आता है। अब इसमें करना क्या होता है, एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं कि हमने ऐसा क्यों किया। तो मान लीजिए कि जैसे 2 ही लिया हमने, 2 the power 5 मान लीजिए लिया, ठीक। अब आप इसको लिख सकते हैं 2 the power 4, हमने जानबूझ के एक छोटा सा एग्जांपल लिया है, 2 the power 1, base एक होने पर पावर पावर ऐड हो जाता है, ये आप जानते होंगे। अब आपको मालूम है, अभी जस्ट हमने बताया कि 2 को जब आपस में 4 बार मल्टीप्लाई किया जाता है तो 6 आता है। 6 पीछे कुछ भी हो ये याद रखिएगा, इससे हमसे मतलब नहीं, हम लोगों को केवल यूनिट डिजिट से मतलब है। फिर इसमें जो है 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 6 में अगर आप 2 का मल्टीप्लाई करेंगे तो यूनिट डिजिट पर 2 ही आएगा। तो 6 की का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि 6 में अगर किसी इवन डिजिट को मल्टीप्लाई करें आप तो वही सेम होता है। जैसे देख लीजिए 6 इंटू 2 यूनिट डिजिट पर क्या होगा 2, 6 इंटू 4 ये 12 हो गया, 12, 24, 4, 6 इंटू 6 आपको बताया था, 6 इंटू 8 48, 8 ही है। क्लियर? <clears throat> ये नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं फिर से जो है किसी अगले वीडियो में इसको फिर से जो है समझा दूंगा जो है। अब आपको करना क्या है कि अगर कोई मान लीजिए इवन नंबर है 2 4 2 टू the power कुछ भी लिख लीजिए, मान लीजिए मैंने 37 ही लिख लिया, तो पहली चीज ये कि आपको इधर के नंबर से डिजिट से कोई मतलब नहीं है, आपको टू the power 37, ठीक, पावर नंबर को आपको देखना है। To the power 37, to the power 37 में पावर नंबर 37 है। इसका पहला स्टेप ये होता है कि 37 को 4 से आप डिवाइड करेंगे। क्यों डिवाइड करेंगे? क्योंकि 2 को आपस में अगर 4 बार मल्टीप्लाई किया जाए तो उसका के यूनिट प्लेस पर 6 होता है, ठीक। मतलब इस 37 को आप लिख सकते हैं 4 into 9, 4 into 9 plus 1। अब आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि you can write to the power 37 in this way, 4 into 9 plus 1, इसको आप लिख सकते हैं to the power 4 into 9 into to the power 1। ये स्टेप उन लोगों के लिए बता दे रहा हूं जो जिन लोगों ने पावर के बारे में अभी बहुत डिटेल में नहीं पढ़ा होगा। इसको आप लिख सकते हैं to the power 4 into 9। पिछले वीडियो में हमने बताया था कि पावर के ऊपर जब पावर होता है तो आपस में मल्टीप्लाई होता है, सेम चीज हमने कर दी, इंटू टू the power 1 को जो है 1 ही लिखा, 2 ही लिखा जा सकता है। अब आपको अभी जस्ट बताया कि 2 को जो है आपस में जब 4 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो यूनिट डिजिट पे 6 आएगा, तो मतलब ये 6 होगा अंदर इसके यूनिट प्लेस पर, और 6 को चाहे आप जितनी भी बार मल्टीप्लाई करें आएगा क्या, 6 ही होगा यूनिट प्लेस पर, और 2 का जो है 2, 6 इंटू 2 यूनिट प्लेस पर क्या हो जाएगा 2। पीछे वाले डिजिट से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, ठीक। ये प्रोसेस होता है, आपको इतना लंबा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। यहीं पर जो है हमने ये जो किया इसी को हम शॉर्ट फॉर्म में बता दे रहे हैं। करना क्या है आपको, वैसे आप लोग ये नोट कर लीजिएगा। करना क्या है, 37 जो पावर नंबर है उसको 4 से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर होता है, ठीक, उस रिमाइंडर को 2 के ऊपर लगा देंगे, जो रिजल्ट होगा वही यूनिट प्लेस पे होगा।
ये पूरा जो प्रोसेस है आप देख रहे हैं, 4 into 37 को हमने जो है ब्रेक किया था, इसमें इस पूरे का जो रिजल्ट क्या होगा, हमेशा 6 ही होगा यूनिट प्लेस पर। और इसका रिजल्ट क्या होगा, 6 से आप चाहे जो भी चीज में इवन डिजिट मल्टीप्लाई करें वही सेम आता है यूनिट प्लेस पर। तो इसी को जो है शॉर्ट फॉर्म में हमने बता दिया कि आपको पावर नंबर को 4 से डिवाइड करना है, जो रिमाइंडर आएगा उसको जो है डिजिट के ऊपर लगा देंगे, जो रिजल्ट होगा वही होगा। 2 के भी संदर्भ में यही है, ठीक। अब चाहे 2 हो, चाहे 4 हो और चाहे 8 हो, हमने आपको बताया था कि 8 को दो ही बार मल्टीप्लाई करने पर 16 आ जाता है, लेकिन एक ही कॉमन जो है रूल हम आपको बता रहे हैं, 8 को 4 बार भी मल्टीप्लाई करेंगे तो भी जो है क्या होगा, यूनिट डिजिट पर 6 होगा। अगली चीज इसमें हम एक चीज और ये याद रखिएगा, ये तो एक तरीका हो गया। अगर इसमें ऐसा कोई पावर नंबर हो, जैसे मान लीजिए 2 the power 36 हो गया, तो 2 the power 36 हुआ अगर, तो 36 को 4 से जब आप डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या होगा, 0 होगा। तो जब रिमाइंडर 0 हुआ तो 2 the power 0 यहां पर लिखेंगे। तो किसी भी नंबर के ऊपर अगर पावर 0 होता है तो उसकी वैल्यू 1 होती है, लेकिन 1 नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी जो है इधर एक 6 है यूनिट प्लेस पर। जब आप 6, अगर इसके पहले वाला जो एग्जांपल आप देखेंगे उसमें 1 था तो 2 था, आपस में मल्टीप्लाई किया तब ये 2 आया यूनिट डिजिट पर, लेकिन जब 2 the power 0 करेंगे तो इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी, तो 6 into 1 is always 6। तो अगर रिमाइंडर किसी भी इवन डिजिट के संदर्भ में निकालना हो और रिमाइंडर 0 हो तो यूनिट प्लेस पर 6 होता है, ये याद रखिएगा। दूसरा नियम, पहला नियम क्या होता है कि पावर नंबर को 4 से डिवाइड करेंगे, ठीक, जो रिमाइंडर होगा उसको जो है पावर के रूप में यूज करके वो आप निकाल लेंगे। अगर इवन डिजिट के संदर्भ में रिमाइंडर 0 आता है तो यूनिट प्लेस पे 6 होगा। ये पहली चीज है जो यूनिट प्लेस में इवन डिजिट के संदर्भ में हमने आपको बताई। अब अगली चीज, अगला जो ऑड नंबर है, हमने कहा कि ऑड नंबर को 4 बार आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है, चाहे 3 के संदर्भ में है, चाहे 7 के संदर्भ में है, 9 के भी संदर्भ में। 9 का तो दो ही बार में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो 1 आ जाएगा, लेकिन हमने इसको 4 बार मल्टीप्लाई कर दिया तो भी 1 है। तो अब अगर मान लीजिए कि आपको दिया है 2 3 2 3 और पावर के नंबर में कुछ भी लिख लीजिए, 37 की ही बात हो रही है, तो 30, हमको इससे कोई मतलब नहीं है। मतलब 3 टू the power 37 को अगर आपने कैलकुलेट कर लिया तो भी वही आंसर होगा। अब आपको करना क्या है, जैसे इवन डिजिट के संदर्भ में मैंने आपको बताया, ऑड डिजिट के भी संदर्भ में आपको पावर नंबर को 4 से डिवाइड करना है, रिमाइंडर 1 होगा। इस रिमाइंडर को सीधे सीधे आपको इसको इसके ऊपर रख देना, तो जो होगा वही सेम रिजल्ट होगा। जैसे हमने इवन डिजिट के संदर्भ में बताया था, थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन करके बता दे रहे हैं। मान लीजिए 3 टू the power यही नंबर ले लिया 37, 37 को हमने ब्रेक किया, 4 इंटू 9 प्लस 1, ये हो गया। अब मतलब आप लिख सकते हैं 3 4 इंटू 9 प्लस 1। इसको आगे क्या लिखेंगे, 3 4 इंटू 9 इंटू 3 इंटू 1। इसको आगे क्या लिखेंगे, 3 4 और इसके ऊपर 9 इंटू 3। आपको मालूम है कि जो है 3 को आपस में 4 बार मल्टीप्लाई किया जाए तो यूनिट डिजिट पर क्या आता है, 1 आता है। और 1 के चाहे जितने भी पावर हो हमेशा क्या आएगा, यूनिट डिजिट पर 1 होगा। और इधर क्या बचा, इस तरफ 3 है, तो 3 इंटू 3 3। अब सपोज कीजिए कि अगर 37 की जगह 36 हुआ 3, तो अब होगा क्या, यहां पर जो है 0 हो जाएगा, मतलब 3 4 इंटू 9 प्लस 0 या 3 4 to the power 9 into 3 to the power 0। तो इसकी वैल्यू क्या हो गई यूनिट डिजिट पे 1 1। और अभी हमने जस्ट पहले आपको बताया कि किसी भी नंबर के ऊपर अगर पावर 0 होता है उसकी वैल्यू 1 होती है, तो 1। तो इसमें याद रखिएगा कि इवन डिजिट के संदर्भ में अगर इस तरह से प्रोसेस भाग डिवाइड करने के बाद अगर 0 आता है रिमाइंडर तो यूनिट डिजिट पर 1 होगा। दूसरी चीज, अगर इवन डिजिट है और रिमाइंडर 0 आता है तो यूनिट डिजिट पर 6 होगा।
आपके स्क्रीन पर ये दिख रहा है, आप इसको पॉज करके इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं ये रूल। तो ये यूनिट डिजिट के संदर्भ में है। अब उसके आगे एक दो क्वेश्चन ले लेते हैं। और मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि यूपीएससी बहुत बार जो है कैट के क्वेश्चन भी उठाती है, तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ कैट के वो क्वेश्चन ले आ रहा हूं जो <clears throat> UPSC ने जो है कहीं ना कहीं पूछा हुआ है। तो आपके स्क्रीन पर the digit in the units place of 2 the power 51। What is the digit in the units place of 2 the power 51? 2 the power 51। मैंने पहला रूल क्या बताया था आप कि सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि जो है इवन है ऑड है, तो देखते ही पता चल जाएगा। दूसरा क्या बताया था आपको कि लिख भी दे रहा हूं, फर्स्ट टू डिसाइड इवन और ऑड डिजिट, इवन और ऑड डिजिट। दूसरा क्या है, डिवाइड 51 बाई 4। करना क्या है आपको, इसका जो रिमाइंडर होगा वो देखना है, देख लीजिए 3 हो गया। अब तीसरा स्टेप क्या हमने बताया आपको कि जो रिमाइंडर है उसको पावर के रूप में यूज कर लीजिए, कितना हो जाएगा 2 the power 3 8, मतलब यूनिट प्लेस पर क्या होगा 8। बी ऑप्शन हो गया आपका, क्लियर। इस तरह के एक दो क्वेश्चन और आप ट्राई कर लीजिएगा, प्रीवियस ईयर में भी जो है मिल जाएंगे क्वेश्चन आपको। अब अगला एक इसी में जो है नया क्वेश्चन है, वो जो है मैंने कैट से उठाया है, कैट के प्रीवियस ईयर से उठाया है। थोड़ा सा जो है इसमें उसने जो है टेस्ट किया। आपके स्क्रीन पर ये क्वेश्चन दिख रहा है। सबसे पहले उस क्वेश्चन को चलिए पढ़ते हैं। The right most non zero digit of the number 30 to the power 2720। फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। The right most non zero digit of the number 30 to the power 2720, 30 to the power 2720।
देखिए क्वेश्चन वो कैसे ट्विस्ट करते हैं इसके बारे में जो है हम देख रहे हैं और आपको बताना भी चाहते हैं, इसीलिए क्वेश्चन मैंने कैट से उठाया हुआ है। अभी तक तो हम लोगों ने जो इवन और ऑड की बात की पहली चीज, और अगर वो यूनिट प्लेस पे पूछता तो जीरो के ऊपर चाहे जितनी भी बार पावर लगाएं रिजल्ट is always zero. लेकिन उसने कहा क्या, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, फिर से आपके स्क्रीन पर दिख भी रहा है कि राइट मोस्ट नॉन जीरो, मतलब ये राइट हो गया तो यूनिट प्लेस पे तो जीरो ही होगा, इसके जस्ट पहले वाला नॉन जीरो, जितने जीरो होंगे राइट मोस्ट में उसके जस्ट पहले वाला नॉन जीरो नंबर। अब करना क्या है इसको, अगर हल्का सा भी जो है थोड़ा सा वो दिमाग लगाएंगे तो 30 का आप जो है फैक्टर कर लीजिए। फैक्टर की बात हमने इसके पहले बताई थी पिछले वीडियो में, 3 × 10 हो गया। अब चूंकि पावर है तो हम इसको लिख सकते हैं 3 × 10 to the power 2720। आप इसको लिख सकते हैं 3 2720 into 10 to the power 2720। ये नंबर ऑफ जीरोस हो जाएंगे, जो राइट जो प्रोडक्ट आएगा उसके राइट हैंड साइड में जो नंबर ऑफ जीरोस होंगे वो उससे, वो जीरो की तो बात ही नहीं कर रहा है, वो बात कर रहा है नॉन जीरो की। तो नॉन जीरो का जो है इससे पता चल जाएगा, मतलब हम लोगों को बाकी किसी से मतलब नहीं है। मतलब 3 to the power 2720 को अगर हम कैलकुलेट कर लेंगे तो हम लोगों का आंसर मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है, बस हमने अभी बताया कि 4 से डिवाइड कीजिए 2720, बताने की जरूरत है I think कि समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। क्या बोला था कि अगर रिमाइंडर जीरो होगा और वो भी किसके संदर्भ में, जब ऑड नंबर हो, तो यूनिट प्लेस पर क्या होगा, क्या होगा, ऑलवेज वन, हमेशा वन होगा। तो जो क्वेश्चन था आपका कि the right most non zero digit of the number 30 to the power 2720, then the answer will be 1। क्यों होगा? क्योंकि यहां पर 3 टू the power 0 1 होगा। ये आपका क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा नए तरह का क्वेश्चन है। यूपीएससी बहुत बार जो है इस तरह के एक्सपेरिमेंट करती है और आपको थोड़ा सा जो है कॉन्शियस रहने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए चलिए देखते हैं।
इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे आप देखिएगा, जहां पर भी आपको नहीं समझ में आएगा कमेंट बॉक्स, कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते समय अगर आपको नहीं सॉल्व करने आया तो कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन को सेंड कीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको देने की कोशिश करूंगा। अब नेक्स्ट टॉपिक है number of zeros in any expression. Number of zeros in any expression, in any expression. <clears throat> बहुत सिंपल सी बात है कि थोड़ा सा देखते हैं, 2 इंटू 5 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 10। 2 इंटू 2 इंटू 5 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 20। 2 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 5 को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 00। इसे अगर आप समझ पाए, जैसे मान लीजिए कि 12 इंटू 25 हमने लिखा और आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है, आप वैसे तो मल्टीप्लाई करके निकाल ही सकते हैं। हम अगर ये पूछा कि इसमें कुल कितने जो हैं जीरो होंगे दाहिनी तरफ, तो 12 का मतलब हो गया 2 इंटू 2 इंटू 3, फैक्टर कर लिया इसका, फैक्टर के बारे में हमने आपको बता ही दिया था। 25 का फैक्टर करेंगे 5 इंटू 5। किसी भी एक्सप्रेशन में कितने जीरो होंगे राइट हैंड साइड में, ये it depends upon the number of twos and number of five. फिर से ध्यान से सुन लीजिए, आपके स्क्रीन पर दिख भी रहा है। किसी भी एक्सप्रेशन में राइट हैंड साइड में नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, it depends upon the number of twos and number of five. So you have to count number of twos and fives in the given expression. अब इसमें आपने काउंट कर लिया, क्या था, 2 कितने बार है, 2, 5 कितने बार है, 5, 2 बार है, 2 है। तो नंबर ऑफ जीरोस कितने हो जाएंगे इस एक्सप्रेशन में, 2 0 हो जाएगा। बहुत बार ये होता है कि जैसे मान लीजिए अगर इसी को हम 125 कर दें तो इसका क्या होगा, 2 इंटू 2 इंटू 3 और ये हो जाएगा 5 इंटू 5 इंटू 5। तो नंबर ऑफ टूज कितने हुए, 2, नंबर ऑफ 5 कितने हुए, 3। अब आप क्या करेंगे, तो पहली चीज हमने आपको बताई कि you have to count number of twos and fives in the given expression, तो आपने काउंट कर लिया। अब दोनों जो है सेम नहीं है, तो दूसरी चीज ये होगी कि if number of twos and number of fives are not equal, अगर इक्वल नहीं है, इन that condition जो छोटा होगा उतने ही जीरो होंगे। अब इसमें जो है नंबर ऑफ टूज कम है, तो इस एक्सप्रेशन में नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे, इतने ही होंगे, दो ही होंगे, ठीक ना, क्लियर। अब आप मल्टीप्लाई करके भी देख लीजिएगा इसको मैनुअली। अब उसके आगे देखते हैं। अब इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन जो है वो कैट में आया हुआ है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, उसको पढ़िए। The product of all integers from 1 to 100 will have the following number of zeros at the end. पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है 20, सेकंड ऑप्शन 24, थर्ड ऑप्शन 19 और फोर्थ ऑप्शन 22। 1 to 100। इसका एक तरीका या तो ये है कि आप मल्टीप्लाई करेंगे, और ये जब आप प्रीलिम्स एग्जाम दे रहे होंगे तो इतना टाइम तो होता नहीं है, तो इसमें इसकी एनालिसिस कर लेते हैं कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। तो इसमें सबसे पहली चीज है concept of factorial. Factorial numbers क्या होते हैं, इसके बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से लोग जो नहीं जानते उनको, जैसे 4 फैक्टोरियल अगर लिख दिया, फैक्टोरियल का सिंबल होता है तो it means 4 into 3 into 2 into 1। Factorial अगर 5 लिखा हमने तो 5 into 4 into 3 into 2 into 1। अभी हमने आपको बताया कि किसी भी फंक्शन में कितने जीरो होंगे राइट हैंड साइड में, it depend upon number of 5 and number of 2। अब इसमें अगर फैक्टोरियल, इसमें तो देखिए फैक्टोरियल 4 में एक भी 5 नहीं है, इसलिए जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 24, कोई भी जीरो नहीं है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 0 2 120, एक जीरो होगा। क्लियर? <clears throat> मल्टीप्लाई किया तब, अगर मल्टीप्लाई नहीं करना चाहते हैं तो 1 5 और 4 इसमें, 2 इसमें भी दो बार है, 2 है। तो आप देख रहे हैं कि फैक्टोरियल नंबर में जो है नंबर ऑफ 5 कम होता है, नंबर ऑफ 2 ज़्यादा होता है। तो जो जब भी ये याद रखिएगा कि जब भी फैक्टोरियल नंबर में पूछे, जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है ये इसमें तो फैक्टोरियल का यूज किया ही नहीं, लेकिन ये क्वेश्चन यही है, कैसे उसको अभी बताएंगे, ठीक ना। <clears throat> तो ये याद रखिएगा कि in factorial number the number of zeros depend upon the number of 5। अब उसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है वो उसके बारे में भी जान लीजिए। और ये कैसे जो क्वेश्चन अभी हमने पढ़ा इसका फैक्टोरियल से क्या है, तो 1, अब इसको आप 1 इंटू 2 इंटू 3 करते चले जाइए, 99 इंटू 100, तो ये कुछ और नहीं फैक्टोरियल 100 ही है, ये और कुछ नहीं, बस उसने क्वेश्चन पूछने का तरीका थोड़ा सा बदल दिया है। अब आपको करना क्या है इसी क्वेश्चन से समझा दे रहे हैं। चूंकि किसी भी फैक्टोरियल नंबर में number of zeros right hand side में डिपेंड अपॉन नंबर ऑफ 5, तो अब इतने बड़े फैक्टोरियल में नंबर ऑफ 5 तो आप काउंट करने जाएंगे नहीं जो है, तो इसका तरीका ये होता है कि आपको जो है इसको जो है सबसे पहले 5 से डिवाइड करना है, रूल देख लीजिएगा, ठीक। फिर उसके बाद जो है आप इसको न्यूमरेटर बोलते हैं और इसको डिनोमिनेटर बोलते हैं। फिर 5 स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। इसी तरह से आप इसको आगे बढ़ाते चले, कहाँ तक आगे बढ़ाना, 5 क्यूब से डिवाइड करेंगे। अब मेन चीज ये है कि इसको जो है ये स्टेप कहाँ तक होगा, तो उसके बारे में जो है <clears throat> मैं बता दूं। <clears throat> Till when denominator is equal or less than numerator, till when denominator is equal or less than numerator. अब 5 कम है, 5 स्क्वायर और ये पावर में ही बढ़ेगा, 5 स्क्वायर 25, 5 क्यूब का मतलब क्या हो गया 125, मतलब अब इसके आगे इसको छोड़ देना है। अब इसके बाद क्या करना है, ये पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप क्या करना है इसमें कि you have to calculate sum of quotient. इसमें क्वोशेंट कितना आएगा, इसमें क्वोशेंट कितना आएगा 20, इसमें क्वोशेंट कितना आएगा 4।
बस आप इसको ऐड कर लीजिए 24 और आपका ऑप्शन बी ऑप्शन होगा 24। तो फैक्टोरियल नंबर में नंबर ऑफ जीरोस कैसे देखा जाता है ये भी हमने आपको बता दिया। इस तरह के क्वेश्चन आए भी हैं तमाम एग्जाम में, यूपीएससी से रिलेटेड जो भी एग्जाम है जैसे सीडीएस, सीपीएफ में आए हुए क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने एक कैट का क्वेश्चन जो है आपको उठा के समझाया। फिर से रिवाइज कर दे रहा हूं कि सबसे पहले आपको क्या करना है, 5 और उसके पावर नंबर से जो है दिए गए नंबर को डिवाइड करना। 100 को 5 से डिवाइड किया, फिर 100 को 5 स्क्वायर से डिवाइड किया, फिर आगे करते चले जाएंगे। कहाँ तक आपको करना है, जहाँ वहीं तक आपको करना है जहाँ डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के इक्वल ना हो जाए या उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मतलब इस क्वेश्चन में 100/5, 100/5 स्क्वायर तक ही कैलकुलेट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, क्वोशेंट, इसका जो क्वोशेंट आएगा वो लिखना है, इसका क्वोशेंट, दोनों को सम कर दीजिए, टोटल कर लीजिए, वही आपका आंसर होगा ये। अब उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये अगर याद करेंगे आप तो <clears throat> आपको याद आएगा, बचपन में जब हम लोग थर्ड फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते थे तो इस तरह के क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए। यूपीएससी भी पूछती है। टॉपिक है error in multiplication or division function. Error in multiplication and division function. सीधे सीधे एक क्वेश्चन ले लेते हैं और उस क्वेश्चन से जो है समझते हैं, डायरेक्ट उसी से समझ लेंगे। ये क्वेश्चन भी जो है कैट से ही हमने उठाया है, प्रीवियस ईयर से जो है। क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। Anita had to do a multiplication instead of taking 35 as one of the multiplier, she took 53. As a result, the product went up by 540. इसमें दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं, मैंने जो दोनों ले लिया है। पहला बन सकता है क्वेश्चन जो पूछा था कैट में, what is the new product, और कभी कभी ये पूछ लेते हैं कि what was the original product या रिजल्ट। अब आपको करना क्या है कि इसमें जो है सबसे पहले आपको ये मान, अनीता ने जो है 35 से जो है किसी मल्टीप्लायर या नंबर को मल्टीप्लाई करना था, तो मान लीजिए कि that number was a, original function ये था, लेकिन उसने गलती से क्या कर दिया, उसने 53 से मल्टीप्लाई कर दिया।
हुआ क्या? हुआ ये कि जो डिफरेंस आया वो 540 बढ़ गया। यही क्वेश्चन था कि result the product went up by 540। It means कि 53a minus 35a is equal to 540। A common ले लीजिए, इसको सब्सट्रैक्ट भी करेंगे तो भी वही आएगा, a into 18 अपान में 540, तो a is equal to 540 अपान में 18, that is 30। इसका मतलब क्या हुआ कि जो है Anita को जो है 35 को 30 से मल्टीप्लाई करना था, 35 को 30 से मल्टीप्लाई करना था, लेकिन उसने जो है 30 में गलती से 53 से मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर? तो ये जो था वो ओरिजिनल रिजल्ट था और ये जो है न्यू रिजल्ट है 53 से मल्टीप्लाई करने के बाद। तो इसका आंसर क्या होगा? 35 into 30 is equal to 1050 और 53 into 30, 53 into 30 आप कैलकुलेट कर सकते हैं इसको, जो है कितना हो जाएगा 0 9। ये <clears throat> इस तरह के क्वेश्चन जो है आए हुए हैं यूपीएससी में और सिंपल है। कभी कभी जो है उसमें जो है वो <clears throat> करते क्या है कि जो है अब इसी की जगह जो है और 35 की जगह वो 3/5 दे देंगे, फ्रैक्शनल नंबर भी दे देते हैं। Anita को जो है 3/5 से मल्टीप्लाई करना था, उसने गलती से जो 5/3 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो उसमें भी सेम प्रोसेस यही है। I think आपको समझ में आ गया होगा। अब उसके आगे देखते हैं। अब इसमें जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है रिमाइंडर थ्योरम। क्या होता है रिमाइंडर थ्योरम? शेषफल, रिमाइंडर निकालना। मान लीजिए कोई फंक्शन दिया हुआ है 5/3, इसका रिमाइंडर क्या होगा? 2 होगा। सिंपल सी बात है।
अगर 5 इंटू 8 होगा, इसको 3 से डिवाइड करना होगा तो रिमाइंडर क्या होगा, 40 अपान में 3। I think इसको आप सॉल्व कर ही लेंगे, ये 1 होगा। नहीं सॉल्व करना, इसे मल्टीप्लाई नहीं करना हो अगर, और आपको कोई और तरीका बताऊं तो अब देखिए करना क्या होता है, इसमें 5 में 3 से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर आएगा लिख लिया आपने, 2 आया रिमाइंडर जैसे पहले। 8 में 3 से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर आया लिख लिया। अब रिमाइंडर और रिमाइंडर का जो है प्रोडक्ट निकालेंगे, 4 हुआ। अभी जो है वो डिवीजर से बड़ा है तो फिर एक बार जो है आप इसको करेंगे, फिर कितना आएगा रिमाइंडर, 1 आएगा। आपने इसके पहले निकाल के जो है देखा है। इतनी चीज समझ में आ गई। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज बता दे रहे हैं कि इसमें किसको क्या कहते हैं। जैसे मान लीजिए 8 में 5 से डिवाइड किया तो ये तो 1 आएगा, 5 3 आएगा। इसको क्या कहते हैं, डिवाइजर। इसको क्या बोलते हैं, डिवाइजर। इसको क्या बोलते हैं, डिविडेंड। इसको क्या बोलते हैं, कोशेंट। और इसको क्या बोला जाता है, रिमाइंडर। जिससे भाग दिया जाता है वो डिवाइजर, जिसमें भाग दिया जाता है वो डिविडेंड, जो रिजल्ट आता है, भागफल आता है उसको कोशेंट, ये भागफल हिंदी में कहते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, शेषफल। क्लियर। और इसको जो है लिखा कैसे जाता है, मतलब 8 क्या होता है, 5 और 1 का जो है आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए और फिर 3 जोड़ दीजिए तो ये 8 के बराबर। इसी को फार्मूले के रूप में जब आप कन्वर्ट कर लेंगे तो 8 के बारे में हमने क्या बताया था कि 8 क्या था, डिविडेंड। 5 के बारे में हमने आपको क्या बताया था, डिवीजर या डिवाइजर। 1 के बारे में हमने आपको क्या बताया था, कोशेंट। और 3 के बारे में हमने आपको क्या बताया था, तो ये फार्मूला समझ लीजिए या ऐसे याद रखिए जो है ये होता है। अब रिमाइंडर थ्योरम में जो मुझे मेन चीज बतानी थी कि जो अगर डिवाइजर is या डिवीजर is 5 और 10, मतलब अगर भाजक 5, 5 या 10 है तो और कोई संख्या दी हुई है तो कितने पॉसिबल जो हैं उसके <clears throat> से रिमाइंडर हो सकते हैं। और आप ये भी जानिएगा कि remainder is always less than divisor, मतलब अगर आप किसी संख्या में ये a है तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या होगा, रिमाइंडर की पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है 4 से डिवाइड करने पर, तो आइदर 3, 2, 1 और 0। Remainder is always less than divisor और डिवाइजर। तो 5 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या हो सकता है, कोई भी अगर नंबर ले लेंगे, जैसे 11 से आपने डिवाइड किया तो कितना होगा 1। इसकी जगह आपने अगर 12 ले लिया, 5 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना होगा 2। फिर अगर आपने 13 से डिवाइड किया 5 को तो रिमाइंडर कितना होगा, करते जाइएगा, मैं डायरेक्ट जो है वो लिख दे रहा हूँ 3। अगर आप 5 में 14 से डिवाइड किए तो रिमाइंडर कितना होगा 4। इसके पहले डिविजिबिलिटी टेस्ट हमने आपको बताई थी, उसमें जो है अगर 15 में 5 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर 0 होगा। 16 में किया तो अगर आप करेंगे तो 5 15 1। तो आपको करना क्या होता है कि 16 में अगर 5 से डिवाइड किया तो यूनिट प्लेस और इसका डिफरेंस निकाल लीजिए 1, ये रिमाइंडर होगा, करने की जरूरत ही नहीं है आपको। अगर 17 में 5 से डिवाइड करना हो तो रिमाइंडर कितना होगा, तो इन दोनों का डिफरेंस 2, इस तरह से सो ऑन। इसका यूज कहाँ पे है वो बता दे रहा हूँ। होता क्या है कि जैसे मान लीजिए अब आपको दे दिया 3 2 5 to the power, sorry 3 to the 7 to the power 37 में अगर 5 से भाग दिया जाए, डिवाइड किया जाए तो what will be the remainder, question ये बनता है। अब इसमें करना क्या है, करना ये है कि पहले तो यूनिट प्लेस पे कौन सी डिजिट होगी वो निकालनी है। तो हमको अपने को इससे कोई मतलब नहीं है, मतलब 7 टू the power 37 में यूनिट प्लेस पर कौन सी डिजिट होगी वो हम पता करेंगे। तो क्या होगा उसमें, हमने आपको बताया था 37 को 6 से आप भाग देंगे, सॉरी 4 से भाग देंगे, रिमाइंडर कितना हुआ 1।
आपको हमने बताया था कि ऑड नंबर है तो 7 टू the power 1 बराबर 7, यही होगा ना। मतलब 327 टू the power 37 में यूनिट प्लेस पर क्या होगा, यूनिट प्लेस पर 7 होगा। अब आपको करना क्या है, अभी हमने 5 अगर डिवीजर है तो उसका वो बताया था कि अगर यूनिट प्लेस पर 7 है और इसके पीछे क्या है अपने को कोई मतलब नहीं है उससे जो है, और 5 से आप डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर कितना होगा, 7 और 5 का डिफरेंस 2, यही। अगर 10 होगा तो क्या होगा, अगर 10 हुआ तो क्या होगा, 11 में 10 से भाग देंगे, बताने की जरूरत नहीं है, कितना रिमाइंडर होगा 1। 12 में 10 से भाग देंगे, रिमाइंडर कितना होगा, करते जाइए खुद कॉपी और पेन पे, केवल सुनिएगा नहीं। 13 में अगर 10 से डिवाइड किया तो कितना होगा, 3 होगा। कहने का मतलब क्या है कि अगर किसी भी संख्या में 10 से जो है आप डिवाइड करते हैं और अगर यूनिट प्लेस पर 0 नहीं है तो रिमाइंडर क्या होगा, जो यूनिट प्लेस पर होगा वही रिमाइंडर होता है। क्लियर? तो 5 और 10 की हमने आपको जो है वो बता दी। कभी कभी जो है क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है और देख के तो जो है थोड़ा सा डरावना लगेगा, लेकिन जो है सॉल्व करना जो है इसको आसान होता है। आपके स्क्रीन पर ये क्वेश्चन दिख रहा है, the remainder when 7 to the power 84 is divided by 342 is, option आपके है, first option 0, second option 1, third option 49 and fourth option 341। Question क्या है कि यदि 7 टू the power 84 को 342 से भाग दिया जाए तो रिमाइंडर क्या होगा। क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले 7 टू the power 84, तो इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो है, और इसको भाग किससे देना है, 3 4 2, यही है। तो इसमें थोड़ा सा जो है आपको एफर्ट और करना पड़ेगा, केवल यूनिट प्लेस का ये खेल नहीं है। इसमें ये जो बेस वैल्यू है इसको कोशिश ये करनी है कि ये इतना बड़ा हो जाए कि या तो इससे थोड़ा सा बड़ा हो। तो आप अगर देखेंगे, थोड़ा सा दिमाग दौड़ाएंगे, 7 टू the power 3 कितना होता है, 7 टू the power 3 जो होता है वो कितना होता है, 7 to the power 3, 3 4 3, 3 4 3।
ठीक ना। ये बात समझ में आई। अब 84 को 3 के जो है फैक्टर में जो है लिखा जाए अगर, तो 84 3 इंटू कितना होगा 28। क्लियर। अब आप इसको लिख सकते हैं 7 to the power 3 into 28, इसको आप लिख सकते हैं 7 to the power 3 to the power 28। पहले भी बता चुके हैं पावर के ऊपर पावर मल्टीप्लाई होता है। अब आपको क्या करना है, इसका मतलब हो गया 343 343 टू the power, ये हो गया, और टू the power 28 आप लिखेंगे ही लिखेंगे। अब आप इसको जो है डिवाइड किससे करना है, 3 4 2 से। इतनी चीज समझ में आई। अब आप पावर नंबर भूल जाइए, 3 4 2 से इसको डिवाइड कीजिए तो रिमाइंडर कितना होगा 1, इधर लिख दे रहा हूं, तो रिमाइंडर 1, 1 के पावर, चूंकि पावर भी है 28। अभी शुरुआत में रिमाइंडर थ्योरम के हमने आपको क्या बताया कि 1 1 1 मतलब रिमाइंडर को आपस में मल्टीप्लाई करते जाइए, तो 1 1 1 को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, 1 होगा। अगर शुरू में जो बताया था, अगर आपस में मल्टीप्लाई करने पर अगर वो डिवीजर से बड़ा हो जाता तो एक बार और आप उसको जो है डिवाइड करेंगे, जैसे हम <clears throat> उसके पहले शुरू वाले में बताया था, जैसे 5 इंटू 8 वाले में बताया था कि जो है 3 से डिवाइड, अगर केवल इससे डिवाइड किया तो रिमाइंडर 2, थोड़ा सा इमेजिन करके देख लीजिएगा। अगर 8 से किया तो इसका तो 2 आया, इसका 2 आया, आपस में मल्टीप्लाई हो गया 4, ये क्या हो गया 3 से बड़ा हो गया, एक बार और कर लेंगे 1, तो आपस में इसको 1 को 28 बार मल्टीप्लाई करेंगे, आएगा क्या, 1 ही आएगा जो है, ठीक ना। <clears throat> ये रिमाइंडर थ्योरम में एक और तरह का क्वेश्चन आता है जो मैं डिस्कस कर ले रहा हूं यहीं पर। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, a certain number when divided by 899 leaves the remainder 63. A certain number when divided by 899 leaves the remainder 63. Find the remainder when the same number is divided by 29.
ठीक, यदि किसी संख्या को 899 से विभाजित किया जाता है तो शेषफल 63 आता है। यदि उसी संख्या को 29 से डिवाइड किया जाएगा तो शेषफल क्या होगा? देखिए क्वेश्चन सॉल्व कैसे होता है। क्वेश्चन क्या है कि 899 से किसी नंबर को अगर डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर is 63। इसी नंबर को अगर 29 से डिवाइड किया जाए then what will be the remainder. ठीक, एक लाइन में इसका आंसर जो है वो ये है कि सीधे सीधे यहाँ पर जो ये इस संख्या से इसको डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर आता है उस रिमाइंडर को जो नई संख्या दी हुई है 29 उससे डिवाइड कर लीजिए। डिवाइड करने के बाद <clears throat> जो आएगा वही आपका जो है रिजल्ट होगा। आप डिवाइड करेंगे इसको 5 इसका जो है रिमाइंडर होगा। <clears throat> Clear? इसको आप कर लीजिएगा। 29 2 बार जाएगा, 8 5 5। तो ये number system की बातें थी और जैसा कि हमने अपने फेसबुक पेज पर इस पूरे C-SAT class का शेड्यूल बताया था और जिन लोगों ने नहीं देखा होगा वो मेरे फेसबुक पेज पे जाके, जिसका फेसबुक पेज की मेरा लिंक जो है आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, उस पे जाके जो है देख सकते हैं। और अगर किसी स्टूडेंट को अलग से ये शेड्यूल चाहिए तो वो मुझे जो है अपना ईमेल आईडी जो है कमेंट बॉक्स में लिख के शेयर करें, मैं उनको जो है शेड्यूल उनके ईमेल आईडी पर भेज दूंगा। ये जो वीडियो सीरीज C-SAT की शुरू हुई उसमें कैमरे के पीछे जिन लोगों का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है उसमें एक हेमंत जी हैं जिन्होंने ये वीडियो सीरीज शुरू करवाई। दूसरा जो नाम मैं विशेष रूप से लेना चाहूँगा वो अभिषेक कुमार राय हैं। Thank you अभिषेक, आपने बहुत महत्वपूर्ण सुझाव दिए और उन्होंने जो सुझाव दिए उन्होंने ऑडियो भेजा था, उसकी छोटी सी क्लिप आपको मैं सुनवा रहा हूँ, सुनिए।
गुरुदेव प्रणाम। कैसे हैं आप? इस पूरे वीडियो को मैंने देखा, बहुत शानदार प्रस्तुति है आपकी और बड़े अच्छे तरीके से आपने इसको एलिब्रेट किया है। बस ये है कि थोड़े पहनावे पे भी ध्यान दीजिए।
अगला नाम नीलेश सेनगुप्त का है। नीले मेरे स्टूडेंट भी हैं और यूपीएससी C-SAT के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन वो लिख के मुझे देते हैं topic wise. Thank you Neelay. और चलते चलते आज तारीख है 19 अगस्त, 19 अगस्त, और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो शाम के बजे हैं 4। शाम 4 बजे तक मैं जितने भी लोगों ने हमारे पहले वीडियो पे कमेंट किए उन सारे लोगों के नाम आपके स्क्रीन पर ये दिख रहे हैं। धन्यवाद।